खरगोन जिले में बरूट शात्रवास की शात्राओं ने शात्राओं प्रबंदन पर शाषन से मिलने वाली सुधाय नहीं देने की शिकायत अपर कलेक्टर ऐसेस मुझालदा से की है कलेक्टर कारे ले पोची छात्राओं ने समय पर भोजन नास्ता नहीं दिये जाने के साथ ही मैनू में भी मनमाना बदलाव किये जाने का गंभीर आरोप लगाया शात्राओं ने बताई कि छात्रवास में साफ सफाय का ध्यान भी नहीं रखा जाता शिकायत करने पर उलट उन्हें ही फटकारा जाता है शात्राओं ने कलेक्टर से मांग की है कि छात्रवास का निरिक्षिन कर वहां मिलने वाली सुधाओं का लाब शात्राओं को दिलाए जाए उलेखनी है कि शाषन इस्तर पर अच्छी सिख्षा के साथ चात्र शत्राव के लिए होस्टल का संचालन भी किया जा रहा है चात्रवासों में बोजन सहीत नास्ता एवं उन्हें दिन चरिया की आउशक वस्तुएं भी उपलब्द कराई जाती है खरगों से जैंत गुपता की रिपोर्ट चार साल हो गए सर हमारी कुछ मांगे पूरी ने हो रही है तो कित्ती लड़किया है वहापर तोटल तेविस लड़किया है पर उसमें से भी काम आती है फिर भी होस्टल चला रहे में को ने हो शोमा पर अधिक्सक भारती मंस आरे उन्हें कहीं बात किया अपने हैं सर चाह बोला हुर। सब वो बालती कि दिन मैं बोल दोंगी ऑर फीर बोलती कि wired अब क्या मांग कर रहा है हमारी इहां सब्सपाई आद ज़ाड कोइब आतानी है । और वो सब बोलरी कि मेरे कैसे से सब कुछ कर रही हूं तो इस तरफ से क्या कुछ नहीं मिलता क्या नाम है आपका निकिता नरगाई काहां पर पर हो आप बरूड़ हमारी होस्टल में साफ सपई नहीं होती है और पेल सावन की बात करने जाते तो में बोलते कि क्या मेरे जेब से में खिला रही हूं सरकार देती नहीं ऐसी बोलती है में और हम नास्ता का बोलते तो बोलती कि एक दिन नास्ता करोगे तो क्या मर जाओगे ऐसी बोलती तो हम किस करा आज हम कोई हाना पड़ा इसलिए और साफ सफ़ाई कभी नहीं होती और बोलते हम कि पांच हजा रुपे देना तब में होस्टल में रोखंगे आठ आठ दिन के अंदर अंदर ऐसे बोलते किठी लड़का है आप हुटल में खुल तेविस है क्यारी फारी मिलाके पर आधि लड़का आती निक्तविक अपर कपसे हैं आप महापत समय हैं चार शाल हो गये चार अपर परिशान हो रहा है हम नास्ता मिलता नहीं और नास्ता बोलते हैं तो बोलते हैं एक निन खाओगे तो मार जाओगे एक नाम है आपको परमिला पुरिया हेलो फ्रेंग्स आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइपोन को दबाना बिलकुल भी ना भुलें